कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने दिल्ली के जवाहर भवन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर हमला बोला। तो जब मीडिया में आपका कोई है ही नहीं तो आपके मुद्दे नॉन सीरियस ही रहेंगे। प्राइवेट कंपनी में पच्चीस कंपनियों को मोदी जी ने इतना पैसा दिया जिससे पच्चीस बार किसानों का कर्ज माफ हो सकता है। भारत एट नाइन देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण को लेकर आरोप प्रत्यारोप बहुत तेज है और दूसरे चरण के मतदान से पहले नेताओं का वार पलटवार का दौर भी जारी है। इसी क्रम में कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने दिल्ली के जवाहर भवन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी कांग्रेस के घोषणा पत्र से घबरा गए हैं। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी कहते हैं कि मीडिया में मेरे बारे में कहते थे मेरी राजनीति में दिलचस्पी नहीं है, मैं राजनीति को लेकर सीरियस नहीं हूं। मनरेगा नॉन सीरियस था, मगर अमिताभ बच्चन, ऐश्वर्या, विराट कोहली सीरियस है। मैंने फिर देखा कि जो बड़े पत्रकार हैं, एंकर हैं, उनमें एक भी दलित एंकर नहीं है। तो जब मीडिया में आपका कोई है ही नहीं तो आपके मुद्दे नॉन सीरियस ही रहेंगे। कांग्रेस नेता ने पीएम मोदी पर हमला करते हुए कहा कि प्राइवेट कंपनी में पच्चीस कंपनियों को मोदी जी ने इतना पैसा दिया जिससे पच्चीस बार किसानों का कर्ज माफ हो सकता है। आज भारत में नब्बे प्रतिशत आबादी के साथ भयंकर अन्याय हो रहा है। आप राष्ट्रीय मीडिया को देखिए, मोदी जी को देखिए, जैसे ही मैंने कहा कि देखते हैं देश में कितना अन्याय हो रहा है, इसका टेस्ट करते हैं तो कहने लगे देश तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। बीजेपी का मिशन आपके इतिहास को मिटाने का है। इस दौरान राहुल गांधी कहते हैं कि मोदी जी ने दस साल देश को कहा मैं ओबीसी हूं, लेकिन जैसे ही मैंने बात की तो कहते हैं जाति नहीं। अरे तो फिर आप ओबीसी कैसे? अगर आपके मुताबिक देश में केवल दो जाति है, अमीर और गरीब, तो उनके लिस्ट निकालो। और ये मेरे लिए राजनीतिक मुद्दा नहीं, लाइफ मिशन है। बीजेपी का पूरा मिशन आपके इतिहास को मिटाने का है। आपको बीते हुए समय से काट दिया गया है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष ने आगे कहा, आपको इतिहास फूले जी हैं, अंबेडकर जी हैं, लेकिन इनके जैसे करोड़ों लोग और थे जिनकी बात नहीं होती। आपको इस इतिहास को फिर से दोहराना है। आप लिख लो, जाति जनगणना को कोई शक्ति नहीं रोक सकती। जितना इसको रोका गया है उतनी ताकत ये वापस आएगी, क्योंकि नब्बे प्रतिशत आबादी को बात समझ आ चुकी है कि आज देश के संस्थान में उनकी जगह नहीं है। राहुल गांधी ने आगे कहा कि हिंदुस्तान का युवा सात से आठ घंटा इंस्टाग्राम पर रील देख रहा है, मतलब बीजेपी का काम उनका ध्यान भटकाने का है। ये हरियाणा में हमने सर्वे कराया, इनके पूरे आंदोलन का लक्ष्य यही है। वहीं ओबीसी पूछ रहा है कि राम मंदिर बन गया पर हमारा एक आदमी नहीं दिखा, नया संसद भवन बन गया पर राष्ट्रपति को साइड कर दिया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी क्रांतिकारी काम करती है, जिसमें आजादी, संविधान, हरित क्रांति, सफेद क्रांति और ये जनगणना कांग्रेस की अगली क्रांति होगी। राहुल गांधी यहीं नहीं रुके, उन्होंने कहा कि जाति जनगणना से सब क्लियर हो जाएगा। ये जाति का सर्वे है, उसमें हम आर्थिक और संस्थागत सर्वे भी जोड़ेंगे। कितने लोग किसमें काम करते हैं, ये एक तरह से नेशनल एक्सरे मानिए। आप मानिए कि देश के सत्तर साल बाद एक जरूरी कदम है। हमें पता होना चाहिए कि हम कहाँ हैं और हमें कहाँ जाना है। ये जरूरी है और इस पर कोई ऐतराज नहीं कर सकते। ये एक दो दिन का काम नहीं, ये लाइफ टाइम का काम है और हम ये करने जा रहे हैं।
आज राहुल गांधी ने सारी बातें रखी, पर क्यों क्यों राहुल गांधी ने आज सारी बातें रखी? क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को राजस्थान की रैली में कहा था कि पहले जब उनकी सरकार थी तब उन्होंने कहा था कि देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। रविवार से ही लड़ाई जो है आरोप प्रत्यारोप की चली आ रही है। देखिए, रविवार निकल गया, सोमवार निकल गया, मंगलवार निकल गया, आज बुधवार है। इसका मतलब है संपत्ति इकट्ठा करके किसको बांटेंगे? जिनके ज्यादा बच्चे हैं उनको बांटेंगे, घुसपैठियों को बांटेंगे। क्या आपकी मेहनत का पैसा घुसपैठियों को दिया जाएगा? आपको मंजूर है? ये पीएम मोदी ने कहा। ये कांग्रेस का मैनिफेस्टो कह रहा है। पीएम मोदी कहते हैं वो माँ बहनों के सोने का हिसाब करेंगे, उसकी जानकारी लेंगे और फिर इसे बांट देंगे, और उनको बांटेंगे जिनका मनमोहन सिंह की सरकार में कहा गया था कि संपत्ति पर पहला अधिकार जो है वो मुसलमानों का है। उस शंख का लगातार जिक्र हो रहा है। इस पर राजनीति अभी खत्म नहीं हुई है, आरोप आरोप बढ़ते जा रहे हैं। पीएम मोदी के इस बयान पर कांग्रेस ने सख्त आपत्ति दर्ज की और कहीं ना कहीं वो आपत्ति जो है राहुल गांधी के भाषणों में नजर आई है और कहा कि मनमोहन सिंह के बयान को गलत तरीके से पेश किया गया है। अलीगढ़ में एक रैली के दौरान पीएम मोदी ने कहा कि कांग्रेस के शहजादे ने कहा कि वो ये पड़ताल करेंगे कि कौन कितना कमाता है, किसके पास कितनी प्रॉपर्टी है। वो कहते हैं कि सरकार इस संपत्ति को अपने कब्जे में लेकर सबको बांट देगी। उनकी नजर आपके मंगलसूत्र पर है। आखिर क्यों मंगलसूत्र बीच में आया? कांग्रेस ने पीएम मोदी के दावों को झूठा बताया। कांग्रेस ने पूछा, क्या पीएम मोदी बताएंगे कि पार्टी ने कब और कहां कहा कि वो लोगों की जमीन सोना मुसलमानों को बांटेंगे? कांग्रेस के घोषणा पत्र में संपत्ति के बंटवारे को लेकर कोई विशेष वादा नहीं किया गया, मगर पार्टी के घोषणा पत्र में लिखा है कि सत्ता में आने पर आय और संपत्ति की असमानता के मुद्दे पर विचार करेंगे। घोषणा पत्र का पहला अध्याय समानता है। इस अध्याय में जातिगत भेदभाव की बात की गई है। इसमें कहा गया है कि एस सी, एस टी और ओ बी सी भारत की आबादी में सत्तर फीसदी हिस्सेदारी रखते हैं, लेकिन शीर्ष पदों और कारोबारों में उनकी भागीदारी काफी कम है। कांग्रेस के घोषणा पत्र में राष्ट्रीय स्तर पर आर्थिक और जातिगत सर्वे कराने की बात कही गई है। कांग्रेस ने कहा है कि सर्वे से मिली जानकारियों के आधार पर कदम उठाए जाएंगे। कांग्रेस के घोषणा पत्र में अल्पसंख्यकों को आर्थिक मजबूती देने को एक अहम कदम बताया गया और कहा कि बैंकों की ओर से अल्पसंख्यकों को बिना किसी भेदभाव के कर्ज मुहैया कराए जाएंगे। कांग्रेस ने यह भी कहा कि सत्ता मिलने पर हम ये सुनिश्चित करेंगे कि शिक्षा, स्वास्थ्य, सरकारी नौकरी, स्किल और खेल के क्षेत्र में वाजिब हिस्सेदारी मिले। अब अगर ये बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट करेक्ट है तो फिर ये कहाँ से मुसलमानों को हक देने की बात कर रहा है कि हिंदुओं का हक छीनकर मुसलमानों को दिया जाएगा? अब देखिए, बयान है, किसी भी तरीके से पेश किया जा सकता है, राजनीति है, किसी भी मुद्दे पर चोट की जा सकती है। और कहीं ना कहीं जो आरोप कांग्रेस लगा रही है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बरगलाने की कोशिश कर रहे हैं, ये तो खैर आम जनता भली भांति समझ रही है, देख रही है, जिसने मैनिफेस्टो देखा है। हालांकि लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने जब कांग्रेस के मैनिफेस्टो का विरोध किया तो लोगों ने कम से कम कांग्रेस का मैनिफेस्टो पढ़ा जरूर है। ये कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए बहुत पॉजिटिव पॉइंट रहा है।
और ये मंगलसूत्र पर जो राजनीति हो रही है थमी नहीं है, क्योंकि समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव की पत्नी और मैनपुरी से प्रत्याशी डिंपल यादव ने बुधवार को उन्नाव से सपा उम्मीदवार अनु टंडन के नामांकन में वो शामिल हुई थी। इस दौरान उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि उन्हें पुलवामा की घटना के बारे में बताना चाहिए कि उन जवानों की पत्नी के मंगलसूत्र किसने छीने। उस घटना के बारे में आज तक सरकार किसी को चिन्हित नहीं कर पाई है और ना ही बता पाई है कि घटना कैसे हुई। वो आगे कहते हैं कि सरकार ने युवाओं की नौकरी और रोजगार छीना है। पूरा देश आज लोकतंत्र की लड़ाई लड़ने में लगा है। ई डी के माध्यम से आज हर वर्ग को डराया जा रहा है, बिजनेसमैन हो चाहे नेता हो, सभी को ई डी के द्वारा डराया जा रहा है। वहीं प्रधानमंत्री के बांटने वाले बयान पर डिंपल ने कहा, आज पी डी ए यानी पिछड़ा, दलित, अल्पसंख्यक किसी भी वर्ग को सम्मान नहीं मिल रहा। कुछ पूंजीपतियों के पास पैसा जा रहा है। हालांकि डिंपल यादव से जब अखिलेश यादव के कन्नौज से चुनाव लड़ने को लेकर सवाल पूछा गया तो उन्होंने चुप्पी साध ली। उसके बाद समाजवादी पार्टी और इंडिया गठबंधन प्रत्याशी अनु टंडन के नामांकन रैली में शामिल हो गई। इस दौरान उन्होंने उन्नाव की जनता से प्रत्याशी को जिताने की अपील की। साथ ही रैली के दौरान उन्होंने अपने मोबाइल से वीडियो भी बनाया। तो ये बात कहीं ना कहीं मंगलसूत्र की जो है, इस पर एक के बाद एक कई तरह के प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है। डिंपल यादव की प्रतिक्रिया भी हमने सुनी जो पुलवामा से उसे जोड़ रही हैं। लेकिन आखिर ये स्त्रीधन क्या है, मंगलसूत्र क्या है, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार इसका जिक्र कर रहे हैं कि स्त्रीधन में आपका मंगलसूत्र भी ये छीन ले जाएंगे। क्यों? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में एक चुनावी रैली के दौरान कहा कि कांग्रेस सत्ता में आई तो महिलाओं का मंगलसूत्र तक नहीं बचेगा, मां बहनों के गोल्ड का हिसाब करेंगे। विपक्ष को घेरते इस बयान के बाद से हंगामा मचा हुआ है। इस बीच जानिए मां बहनों के गोल्ड या स्त्रीधन का मतलब क्या होता है, चलिए आपको बता देते हैं। लगभग दो सप्ताह पहले कांग्रेस का मैनिफेस्टो आया था। इसमें पार्टी के वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन की बात हुई थी, मतलब दौलत का समान बंटवारा, या इतना बंटवारा कि गरीब की बेसिक जरूरतें पूरी हो जाए। घोषणा पत्र जारी होने के बाद से भूचाल आ गया। सत्ता पार्टी लगातार उसके पॉइंट्स पर उसे ही घेर रही है। मैनिफेस्टो को लेते हुए ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कुछ ऐसा कहा कि चुनावी युद्ध स्त्री धन तक पहुंचाया। राजस्थान में चुनावी जनसभा के दौरान पूर्व पी एम मनमोहन सिंह के बयान का जिक्र करते हुए पी एम मोदी लगातार इस बात का जिक्र करते हुए नजर आए। हालांकि इस पर कांग्रेस लीडर प्रियंका गांधी समेत सारे विपक्षी नेता मंगलसूत्र पर राजनीति करते हुए नजर आए हैं। इसी बीच चुनावी घमासान को छोड़कर आपको बताते हैं कि मंगलसूत्र समेत स्त्रीधन आखिर है क्या। ये कानूनी टर्म है जिसका अर्थ है महिला के हक का धन, संपत्ति, कागजात और दूसरी वस्तुएं। आमतौर पर माना जाता है कि स्त्रीधन में वही चीजें शामिल हैं जो शादी के दौरान औरत को मिलती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। ये गैर शादीशुदा स्त्री का भी कानूनी अधिकार है। इसमें वो सारी चीजें आती हैं जो किसी महिला को बचपन से लेकर मिलती रही हो। इसमें छोटे मोटे तोहफे, सोना, कैश, सेविंग्स से लेकर तोहफे मिली प्रॉपर्टी भी आती है। शादी के दौरान मिले तोहफों से लेकर वैधव्य के दौरान मिली चीजें भी जो महिलाओं को दी जाए, सब इस श्रेणी में है। महिला के शादीशुदा ना होने पर भी उसे मिलने वाले छोटे से लेकर बड़े तोहफे से श्रेणी में आते हैं। इसमें चल अचल सारी चीजें शामिल हैं।
कानून के तहत अधिकार कौन से होते हैं? देखिए, हिंदू महिला का स्त्रीधन का हक हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन की धारा चौदह और हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ पचपन की धारा सत्ताईस के तहत आता है। इसके जरिए उसे शादी से पहले, शादी के समय या उसके बाद मिलते रहे तोहफों, प्रॉपर्टी पर अधिकार देता है। वहीं घरेलू हिंसा अधिनियम दो हज़ार पाँच की धारा बारह महिलाओं को उन मामलों में स्त्रीधन का अधिकार देती है जहां वे घरेलू हिंसा का शिकार होती हैं। वे इन कानूनों की मदद से अपना हक वापस ले सकती हैं। स्त्रीधन रखने वाले केवल ट्रस्टी। कई ऐसे भी मामले होते हैं जहां मंगलसूत्र को छोड़कर ज्यादातर स्त्रीधन महिला के ससुराल वाले रख लेते हैं, ये कहकर कि वे संभाल कर रखेंगे। ऐसी स्थिति में कानून उन्हें स्त्रीधन का ट्रस्टी मानता है। जब भी वो मांग करेंगी गहने या कैश उसे लौटाने होंगे। महिला के पास ये अधिकार भी है कि वो अपने गहने, तोहफे या प्रॉपर्टी किसी दूसरे को तोहफे में दे या बेच सके। ससुराल वाले या पति उसे इस पर कानूनन नहीं रोक सकते, सिर्फ सलाह दे सकते हैं। औरत अगर चाहे तो अपनी संपत्ति पति को भी दे सकते हैं अगर उसे कोई बड़ी जरूरत हो, हालांकि बाद में उसे लौटाना होगा। लेकिन ये सब तभी होता है जब स्त्री के पास अपनी संपत्ति का कोई लेखा जोखा रहे, जैसे स्त्रीधन की लिस्ट हो, साथ में उसकी तस्वीरें भी हो। अगर अपनी संपत्ति किसी लॉकर में रखी है तो उसका नंबर याद रहना चाहिए। कई बार इससे कुछ कंफ्यूजन भी हो जाता है, जैसे सास बहू ने एक ही लॉकर में गहने रखे हैं, बाद में तनाव होने पर स्त्रीधन के बंटवारे में मुश्किल आ सकती है अगर तोहफे का डॉक्यूमेंटेशन ना हो। तो ये होता है स्त्रीधन, जिसको लेकर बवाल मचा हुआ है। अब देखना ये कि क्या कांग्रेस के मैनिफेस्टो में वाकई कांग्रेस की मंशा ऐसी है या सिर्फ एक चुनावी ताना बाना बुनने की कोशिश हो रही है। और जो आरोप लग रहे हैं बीजेपी पर कि बीजेपी देश के लोगों को बरगलाने की कोशिश कर रही है, क्या इसमें सच्चाई है? क्योंकि पहले चरण के बाद से ही लगातार कांग्रेस ये कह रही है कि पहले चरण में ही बीजेपी की पोल खुल गई है, बीजेपी चार सौ पार नहीं जाने वाली, बीजेपी एक सौ पचास तक सिमट जाएगी। अब देखना यह कि क्या सत्ता परिवर्तन होगा या एक बार फिर से कमल खिलेगा। भारत एट नाइन में आज के लिए इतना ही। कल फिर लौटेंगे, किसी और मुद्दे पर बात करेंगे। धन्यवाद।